अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी U.P Ki Shadiyon में बनने वाले bade ke gosht ke korma ki recipe, जिसको हम बनाने वाले हैं एकदम इजी तरीके से, एकदम फ्लेवरफुल, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही खुशबूदार ये korma बनकर तैयार होता है, जैसे कि आपने शादियों में खाया होगा। तो चलिए देख लेते हैं हमने इस डिलीशियस korma को कैसे बनाया। Korma बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए 600 ग्राम, देखिए हमने गोश्त ले लिया है बड़े का, अच्छे से हमने इसको वॉश कर लिया है। अब हमें ले लेना है एक प्रेशर कुकर, इसमें ऐड करेंगे 100 ग्राम मस्टर्ड ऑयल। आप इसकी जगह कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो, बस बट असली टेस्ट मस्टर्ड ऑयल के साथ ही आता है। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है, तो अब इसमें ऐड करेंगे हम आधा टीस्पून नमक। नमक वैसे पानी में घोलकर डाला जाता है, बट ये थोड़ा मैसी ना हो जो हमारा प्लेटफॉर्म है, तो इसलिए मैं यहाँ पर सूखा नमक ऐड कर रही हूँ। बस थोड़ा सा हम इसको मिक्स करेंगे, कुछ सेकंड के लिए पकाएंगे। और फ्लेम को हमने लो कर दिया था, ऑयल बहुत अच्छे से गर्म हो चुका था, उसके बाद हमने इसमें नमक ऐड किया है। अब यहाँ पर करने हमें प्याज फ्राई। तो देखिए हमने 3 मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, जिसको हमने स्लाइसेस में बारीक कट कर लिया है। तो इनको कर लेना है हमें गोल्डन फ्राई। प्याज गोल्डन फ्राई हो चुके हैं, तो अब इनको एक प्लेट में निकाल लेना है और ठंडा होने के लिए रख देना है। अब फ्लेम को लो कर देंगे और यहाँ पर हम लेंगे 1 टीस्पून हल्दी पाउडर और 4 से 5 टेबल स्पून या फिर आधे से पौना कप यहाँ पर पानी ले लीजिएगा और इसमें हल्दी का हमें घोल बनाना है। ये देखिए इस तरह से। और जो हमारा ऑयल था इसमें हमने प्याज फ्राई किए थे, उसमें ये हल्दी का पेस्ट ऐड कर देंगे। अब हल्दी को यहाँ पर भूनना है 2 से 3 मिनट, लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लीजिएगा। हल्दी बहुत अच्छे से भुननी चाहिए। आप इसको प्रेशर कुकर में नहीं बनाना चाहते तो आप इसको किसी पॉट, बर्तन या फिर कढ़ाई में भी बना सकते हैं। अब हल्दी भुन चुकी थी तो यहाँ पर हम गोश्त ऐड कर देंगे। गोश्त को हम हल्दी के साथ 1 से 2 मिनट भूनेंगे हाई फ्लेम पर। तो देखिए गोश्त को भुनते हुए यहाँ पर 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। प्रेशर कुकर में हम इसलिए बना रहे हैं क्योंकि हमारी जो ऑडियंस है प्यारी सी, उनके पास टाइम नहीं होता, तो यहाँ पर मैं प्रेशर कुकर से झटपट से बना रही हूँ। अब यहाँ पर हमें मसाले ऐड करने हैं। 1/4 लेना है हमें जायफल, 3 हरी इलायची, 1 इंच का दालचीनी का टुकड़ा, 3 लौंग, आधा टीस्पून काली मिर्च, 2 बड़ी इलायची यानी काली इलायची और 2 तेज पत्ते। तो ये मसाले चले जाएंगे। और यहाँ पर मैं 2 टेबल स्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। अदरक लहसुन का पेस्ट की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा जाएगी, तो यहाँ पर मैंने 2 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया था। अब इसको हमें अच्छे से भून लेना है, 4 से 5 मिनट आप हाई फ्लेम पर अच्छे से भून लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर ये भुन चुका है, 3 से 4 मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ पर हम पाउडर मसाले लेंगे। इसके लिए हमने 3 टीस्पून धनिया पाउडर लिया है, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून हमने यहाँ पर चंदन पाउडर लिया है और 1 टीस्पून नमक ले लीजिएगा। आधा टीस्पून हमने नमक ऑयल में वैसे भी ऐड किया था। अब ये पाउडर मसाले चले जाएंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। अगर आपको चंदन पाउडर नहीं मिलता है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। अब देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया, कर लेना है मसालों को। इसी के साथ ही यहाँ पर एक से दो ड्रॉप यहाँ पर मैं केवड़ा, केवड़े की डाल दूंगी। ये स्ट्रॉन्ग वाला है तो यहाँ पर दो ड्रॉप डाल रही हूँ। आप यहाँ पर केवड़ा बॉटल ले रहे हैं तो एक टीस्पून ऐड कर दीजिएगा जो लाइट होता है। तो ये छोटी बॉटल जो होती है वो स्ट्रॉन्ग होती है और जो बड़ी बॉटल में आता है वो लाइट होता है। अब देखिए यहाँ पर हमने थोड़ा सा मसालों को एक मिनट भून लिया है। तो अब इसमें हम गलने के लिए पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक कप पानी ऐड करूँगी। अब अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपने अभी तक INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब देखिए हमने इसको कवर कर देना है। एक विसिल हमें हाई फ्लेम पर लेना है और 25 मिनट हमें लो फ्लेम पर पकाना है, एकदम लो फ्लेम पर। जब तक कि हमारा गोश्त गल रहा है यहाँ पर हम देखिए मिक्सी जार लेना है, जो हमने प्याज फ्राई किए थे वो ऐड कर देने हैं। और इसी के साथ ही यहाँ पर मैं दो टेबल स्पून मावा यानी खोआ ऐड कर दूंगी। अगर आप ये खोआ ऐड नहीं करना चाहते तो इसकी जगह छः से सात काजू या फिर बादाम ले सकते हैं। और एक टीस्पून यहाँ पर नारियल पाउडर ले लिया है, एक टीस्पून खसखस और चार टेबल स्पून दही। तो ये चीज़ें चली जाएंगी और इसका अच्छे से हमें पेस्ट बना लेना है। हमें इसमें पानी ऐड कर, नहीं करना है, हमने जो दही ऐड किया है उसी में ये अच्छे से पिस जाएगा। तो देखिए हमारा ये पेस्ट बनकर रेडी हो चुका है, इसको साइड कर देंगे। अब देखिए एक विसिल हमने हाई फ्लेम पर ली थी और पच्चीस मिनट हमें इसको लो फ्लेम पर पकाया है, क्योंकि ये बड़े का गोश्त है तो थोड़ा टाइम लेता है पकने के लिए। तो यहाँ पर हमने लो मिनट लो फ्लेम पर पच्चीस मिनट पकाया है। पच्चीस मिनट बाद हमने इसको खोल लेते हैं तो इस तरह की कंडीशन में है, ये देख सकते हैं। तो यहाँ पर अस्सी परसेंट तक गोश्त कुक हो गया है, बाकी का हम जो मसाले ऐड करेंगे उसमें ये कुक हो जाएगा। तो देखिए गोश्त बहुत अच्छे से भुन चुका है। तो अब इसमें ऐड करेंगे हमने जो पेस्ट बनाकर रखा हुआ था प्याज और दही का, वो ऐड कर देना है। और इसको ऐड करने के बाद हाई फ्लेम पर अच्छे से भूनना है हमें। अगर आपको हमारी बड़े के डिफरेंट स्टाइल गोश्त की रेसिपी, कोरमे की रेसिपी चाहिए या फिर स्टू की रेसिपी चाहिए या फिर पुलाव की रेसिपी चाहिए, बिरयानी की रेसिपी चाहिए, तो हमारे चैनल पर बड़े से रिलेटेड सभी रेसिपीज अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। अब अच्छे से देखिए हमने इसको भून लेना है। बहुत अच्छे से भूनिएगा क्योंकि जितना अच्छे से हम अभी भूनेंगे उतना ही अच्छा टेस्ट हमारे सालन में आएगा। अब अच्छे से भुन चुका है, ये देख सकते हैं एकदम दानेदार सा ये मसाला बन गया है। तो अब इसमें ग्रेवी के लिए एक कप यहाँ पर मैं गर्म पानी डालूंगी। ठंडा पानी बिल्कुल भी मत डालिएगा, इससे ग्रेवी का टेक्सचर जो है वो ख़राब हो जाता है, पानी जैसा बन जाता है। तो यहाँ पर हम गर्म पानी का यूज़ कर रहे हैं। तो एक कप डाला है, टू फोर्टी एम एल का हमारा कप है। अब इसको हमें लिड से कवर कर देना है। तो यहाँ पर मैं लिड से कवर कर दूंगी और इसको हमें दस minute low to medium flame पर पकाना है। तो यहाँ पर देखिए दस मिनट के लिए हमने इसको पका लिया है। तो फ्लेम को बंद कर दिया है और इसको खोलकर देख लेते हैं।
तो ये देखिए हमारा परफेक्ट korma बनकर रेडी हो चुका है। ये देखिए परफेक्ट इसकी ग्रेवी बनी है, टेक्सचर है। अब इसमें ऐड करेंगे हम केवड़ा वाटर। तो यहाँ पर मैं चार से पाँच ड्रॉप और केवड़ा वाटर ऐड करूँगी, क्योंकि हमने दो ड्रॉप ऐड की थी स्टार्टिंग में और चार से पाँच ड्रॉप अभी ऐड कर रही हूँ। अगर आप केवड़ा जो लाइट वाला है वो ले रहे हैं तो दो टीस्पून अभी और ऐड कर दीजिएगा, और अगर इस तरह का ले रहे हैं जो मैंने यूज़ किया है छोटी बॉटल में तो तीन से चार ड्रॉप ही ऐड कीजिएगा। अब दो मिनट हमने इसको लो फ्लेम पर और रखा था, उसके बाद फ्लेम को बंद कर दिया, दो मिनट ही पकाना है और बस हमारा ये korma परफेक्टली बनकर तैयार हो चुका है। सर्व करने के लिए एकदम रेडी है। तो चलिए अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही टेस्टी बनता है। ऑयल की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, बट कोरमे वगैरह जो होते हैं वो उसमें ऑयल ज़्यादा जाता है, तभी ये टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। ऐसा नहीं है कि हम हर वक्त ये चीज़ें खाते हैं, कभी-कभी हम इसको बनाते हैं तो ये चलता है। तो यहाँ पर मैं आपको तोड़कर दिखाना चाहूँगी। देखिए तंदूरी रोटी के साथ आप इसको सर्व कीजिए, बहुत टेस्टी लगता है और एकदम फ्लेवरफुल खुशबुओं वाला, शादियों वाला, जैसे कि दावतों में आपने खाया होगा वैसे ही ये korma बनकर तैयार होता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।